Welcome दोस्तों दोस्तों मेरे पास कुछ ईमेल्स आए हैं जिनमें लिखा है कि सर हम तीन साल से चार साल से शीघ्र पतन की समस्या है और हम ये कभी-कभी जो स्प्रे है मार्केट में इजीली स्प्रे मिलता है जो इजैकुलेशन को डिले कर देता है वो यूज़ करते हैं, तो आपका इसके बारे में क्या रिकमेंडेशन है? दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप अगर चार साल से कोई भी ऐसा स्प्रे जो लिंग पे मारने से आपकी टाइमिंग बढ़ रही है, अगर आप वो इस्तेमाल करते हैं तो दोस्तों आप अपनी हेल्थ के साथ कहीं ना कहीं खिलवाड़ कर रहे हैं। सबसे पहले आपको प्रीमेच्योर इजैकुलेशन का कोई ना कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट ढूंढना चाहिए जिसकी ट्रीटमेंट लेने से आपकी जो परेशानी है वो दूर हो जाए। साथ ही साथ आपको अपनी लाइफस्टाइल पे देखना ज़रूरी है कि आप किस तरीके की लाइफस्टाइल जीते हैं। दोस्तों जो टॉपिकल स्प्रे है, जो स्प्रे आता है जिससे हमारा टाइमिंग बढ़ जाता है, वो बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं होता है। वो करता क्या है बेसिकली और आपका शीघ्र पतन होता क्यों है, मैं आपको बता देता हूँ। ये आपका लिंग है और ये फ्रंट पार्ट है। दोस्तों यहाँ पे ये वाले पार्ट में बहुत ज़्यादा हमारी ब्लड सप्लाई और नर्व सप्लाई होती है, जिसकी वजह से गलत अंडरवियर का यूज़ करने की वजह से ये जो पार्ट होता है बहुत ज़्यादा हाइपर सेंसिटिव हो जाता है। जैसे ही आप लिंग को योनि के अंदर प्रवेश करते हैं, आपका जो वीर्य है वो निकल जाता है और आपकी नसें कमज़ोर हो जाती हैं और आप बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं हो पाते। तो दोस्तों आप सबसे पहले आपको ये चीज़ों का इस्तेमाल छोड़ना होगा। आप कोई भी ऐसा स्प्रे ना यूज़ करें जो कि मार्केट में चार सौ, पाँच सौ, छः सौ रुपये में मिल जाता है। आप जब भी संभोग करते हैं आप स्प्रे मारते हैं और बहुत देर तक संभोग करते रहते हैं, वो एक तरीके का आपकी पेनिस के साथ आप खिलवाड़ कर रहे हैं अपनी ग्रोथ के साथ। दोस्तों आप अगर आपको यह नॉर्मल कंडीशन है, मतलब आप पाँच छः महीने से ही आपको इस तरीके की दिक्कत हो रही है कि आपका जो फ्रंट पार्ट है बहुत हाइपर सेंसिटिव है, तो गोले के तेल से आप अपनी लिंग की मसाज करें इस तरीके से। और ये ध्यान रखें अगर आपका सरकमसीजन नहीं हुआ है कि आप खाल पीछे करें और कोई भी मैन इंटीमेट वॉश से अपनी लिंग की ज़रूर सफाई रखें। दोस्तों यहाँ पे बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, खाल आगे की तरफ रहती है, आप टॉयलेट करते हैं, कभी-कभी पानी नहीं से क्लीन कर पाते तो वो टॉयलेट लगा रह जाता है यहाँ पे यूरिनेशन, और यहाँ पे बैक्टीरिया डेवलप हो जाते हैं जिसकी वजह से हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है। तो आप हमेशा अपने लिंग का क्लीन रखें, क्लीनिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज़, जब भी आप संभोग करें तो संभोग के बाद हमेशा अपने लिंग को ज़रूर क्लीन करें। तीसरी चीज़, आप लिंग को क्लीन करने के बाद गोले के तेल से अपने लिंग की मसाज करें और उसको धीरे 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 हाथों से मसाज करें। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी लिंग में सेंसिटिविटी कम होती जा रही है और आपको कंफर्टेबल महसूस हो रहा है तो आप इसको कंटिन्यू करें। और आप अगर पाँच छः साल से रेगुलर स्प्रे यूज़ करते हैं और आप अपनी टाइमिंग बढ़ा रहे हैं तो दोस्तों यह बिल्कुल गलत है। इस आदत को आपको छोड़ना होगा। अगर आप यह कंटिन्यू करते हैं तो आपकी लिंग की नसें को प्रॉब्लम हो सकती है, वो ब्लॉक्ड हो सकती हैं और आपको दूसरी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों इस तरीके की अगर आपको समस्या है या आप इस तरीके की कोई मेडिसिन यूज़ करते हैं तो हमारे से कांटेक्ट करें। हम आपको सजेस्ट करेंगे कि आपको अपनी लाइफस्टाइल किस तरीके से मेंटेन करनी है और आपके लिए क्या बेस्ट मेडिसिन है जो आप अपनी Premature Ejaculation को दूर की समस्या को दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। इजाज़त दीजिए। Thank you very much.